प्रिय विद्यार्थियों, आज हम स्नातक प्रथम सेमेस्टर को करिकुलम अनिवार्य प्रश्न पत्र भोजन पोषण और स्वच्छता के कुछ मॉडल पेपर्स को सॉल्व करेंगे। इसमें आपको कुछ हेल्प मिलेगी जिससे कि आप अपने मॉडल पेपर के साथ तैयारी कर सकते हैं फूड न्यूट्रिशन पेपर की। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप इसको ध्यान से देखिएगा। सबसे पहले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। पहला क्वेश्चन है, शरीर की वृद्धि, ऊर्जा, मरम्मत और रख रखाव के लिए आवश्यक पदार्थ कहलाता है। ऑप्शन ए है पोषक तत्व, कैलोरी, कार्बोहाइड्रेट या फैटी एसिड। तो इसमें सबसे पहले जो उत्तर होगा, हमारे शरीर के लिए जो रख रखाव के लिए सबसे आवश्यक पदार्थ होता है वो पोषक तत्व होता है। इसी में ये सारी चीज़ें आती हैं। दूसरा, आपके आहार का लगभग आधा भाग निम्नलिखित में से बना होता है: अनाज और सब्जियां, दूध और पनीर, फल और दूध, वसा और शर्करा। तो इसमें ऑप्शन आपका है कि ज़्यादातर जो हमारा जो भोजन होता है वो अनाज और सब्जियों से बना होता है, इसलिए इसका ऑप्शन ए सही है। अब हम लोग अगले प्रश्न की तरफ तरफ हम लोग चल रहे हैं। वह आहार जिसमें व्यक्ति शरीर की दैनिक आवश्यकताओं को पूरा करने की क्षमता रखता है उसे कहा जाता है। स्वस्थ आहार, संतुलित आहार, सुगंधित आहार या तरल आधार आहार। तो इसका ऑप्शन आपका है संतुलित आहार, बैलेंस डाइट हमारे लिए सबसे सही होता है। तो इस प्रश्न का दूसरा उत्तर सही है। एक महत्वपूर्ण कार्य भोजन का भी है बीमारी पैदा करना, शरीर के तापमान को नियंत्रित रखना, कार्बन का उत्पादन करना, इनमें से कोई नहीं। तो भोजन का एक और प्रमुख कार्य शरीर के तापमान को नियंत्रित रखना है, इसलिए ऑप्शन बी सही है। अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। संतुलित आहार के घटक हैं कैलोरी, प्रोटीन, खनिज और विटामिन अथवा ये सभी। तो ये सभी ही हमारे संतुलित आहार के घटक होते हैं, इसलिए ऑप्शन डी सही है। निम्नलिखित में से किसका संतुलित आहार पर प्रभाव पड़ता है? लिंग, शारीरिक परिश्रम, आयु, ये सभी। तो ये सभी चीज़ें हमारे संतुलित आहार को प्रभावित करती हैं, हमारा श्रम, हमारा लिंग, हमारा आयु। अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। यदि कोई व्यक्ति संतुलित आहार नहीं लेता है तो उससे पर क्या प्रभाव पड़ता है? शारीरिक कमजोरी, वजन, ताकत में कमी, कमजोरी अथवा ये सभी। अगर संतुलित आहार नहीं लेंगे तो हमें कमजोरी भी होगी, शारीरिक रूप से कमजोरी ऐसे ही फील होगी, वजन और ताकत में भी कमी आएगी। तो ये सभी ही ऑप्शन सही है, इसलिए इस क्वेश्चन का ऑप्शन डी सही है। निम्नलिखित में से कौन सा एक सुरक्षात्मक पोषक तत्व है? कैलोरी, खनिज और विटामिन, पानी और वसा। तो इनमें से सुरक्षात्मक तत्व की बात हो रही है। इस प्रश्न का ऑप्शन सी सही है। खनिज और विटामिन जो होते हैं वो हमारे शरीर में सुरक्षात्मक पोषक तत्व के रूप में जाने जाते हैं। अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं।
काम के लिए क्या आवश्यक है? उपकरण, ऊर्जा, मशीनें, इनमें से कोई नहीं। तो काम के लिए जो है सबसे आवश्यक चीज़ होती है ऊर्जा। ऑप्शन सी इसका सही है। हमारे शरीर को भोजन की आवश्यकता किसके लिए होती है? शरीर बनाने के लिए, शरीर को ऊर्जा देने के लिए, शरीर को सुरक्षा प्रदान करने के लिए, अथवा ये सभी। तो ये सभी ही ऑप्शन सही है। इस क्वेश्चन का ऑप्शन डी सही है। अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। इस प्रत्येक व्यक्ति के लिए संतुलित आहार क्या है? कम, अधिक, अलग, एक जैसा। तो प्रत्येक व्यक्ति के लिए संतुलित आहार की मात्रा अलग अलग होती है, इसलिए ऑप्शन सी सही है। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ हम लोग। पोषण और आहार विज्ञान का क्या उद्देश्य है? पोषण और आहार विज्ञान बीमारियों को खत्म करने के लिए होता है, पोषक तत्वों को कार्य को जानने के लिए होता है, स्वास्थ्य और दक्षता प्रदान करने के लिए होता है। तो इनमें से कोई नहीं होता है। तो पोषण और आहार विज्ञान जो होता है वो हमें स्वास्थ्य और दक्षता प्रदान करने के लिए होता है। हम इसको जान करके स्वस्थ और दक्षता को हम समझ सकते हैं। अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं हम लोग। कुपोषण के लिए जिम्मेदार है गरीबी, मिलावट, निरक्षरता, उपरोक्त सभी। तो ये सभी चीज़ें हमारे कुपोषण के लिए जिम्मेदार होती हैं। गरीबी में हम कम खा पाते हैं, मिलावट के कारण भी सही भोजन नहीं मिलता है, और निरक्षरता के कारण भी कई बार हम कुपोषित रह जाते हैं। कुपोषण का इलाज संभव है संतुलित आहार द्वारा, समृद्ध खाद्य पदार्थ, ऊर्जा उत्पादक पदार्थ, इनमें से कोई नहीं। तो कुपोषण का इलाज संतुलित आहार के द्वारा किया जा सकता है। अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। पोषण एक संयुक्त प्रक्रिया है, इसके द्वारा एक जीवित जीव शरीर के वातावरण, रख रखाव, कामकाज और विकास के लिए आवश्यक पदार्थों को ग्रहण करता है, उनका उपयोग करता है। यह परिभाषा किसकी है? टर्नर, वुडकिन, एमिली वंडर्स, इनमें से कोई नहीं। तो ये टर्नर की परिभाषा है। अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। आहार का अर्थ है आहार नियंत्रण के नियम, संतुलित आहार, अच्छा पोषण, इनमें से कोई नहीं। तो जो आहार का अर्थ होता है, डाइट का मतलब होता है आहार नियंत्रण के नियम से होता है। अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं हम लोग। उपचारात्मक पोषण कहा जाता है सामान्य स्थिति में आहार को, कार्बोहाइड्रेट को, विटामिन और कैलोरी युक्त आहार को, अथवा उपरोक्त सभी को। इस प्रश्न का ऑप्शन बी सही है, विटामिन और कैलोरी युक्त आहार। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। शरीर को कितने पोषक तत्वों की आवश्यकता होती है? दो, चार, छः, इनमें से कोई नहीं। तो शरीर को कुल छः पोषक तत्वों की आवश्यकता होती है। अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं।
सुसंगठित और सुविकसित शरीर किसका सूचक है? उच्च जीवन स्तर का पोषक तत्वों के कार्यों को जानना, पोषण या अच्छे पोषण का सूचक होता है ये, तो ऑप्शन सी इसका सही है। निम्नलिखित पौष्टिक तत्व हैं प्रोटीन, खनिज लवण, कार्बोहाइड्रेट या उपरोक्त सभी। ये सभी ही पौष्टिक तत्व होते हैं, तो इसका ऑप्शन डी सही है। अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं हम लोग। कुपोषण किसके कारण होता है? प्रोटीन युक्त आहार, संतुलित आहार, गरिष्ठ भोजन या इनमें से कोई नहीं। गरिष्ठ भोजन की वजह से इसका कुपोषण होता है, ऑप्शन सी इसमें सही है। अगले प्रश्न की तरफ हम लोग चल रहे हैं। यह परिवार के सदस्यों के स्वास्थ्य के लिए आवश्यक है, मतलब निम्नलिखित में से कौन सी चीज़ परिवार के स्वास्थ्य के लिए आवश्यक होती है? पहला ऑप्शन है उचित देखभाल, उचित पोषण, स्वादिष्ट भोजन या पौष्टिक तत्व। तो उचित पोषण परिवार के देखभाल के लिए आवश्यक होती है। अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। निम्नलिखित में से यह इसलिए जरूरी है ताकि परिवार के सभी सदस्यों को उचित पोषण मिल सके। आहार योजना, आकर्षक तरीका, शुद्ध भोजन या पाक कला का ज्ञान। तो सबसे बड़ी बात है इसमें कि आहार योजना जब मालूम होगी तभी हम लोग उचित पोषण कर पाएंगे, इसलिए ऑप्शन ए सही है। खाना पकाने का ज्ञान, पोषण विज्ञान का ज्ञान और कला का ज्ञान किससे होना चाहिए? पुरुष, छात्र, गृहिणी, शिक्षक। ऑप्शन सी सही है, गृहिणी को इन सभी चीज़ों का ज्ञान होना चाहिए। आहार नियोजन के क्या लाभ हैं? समय का कुशल उपयोग, पैसे का कुशल उपयोग, कार्य का सरलीकरण अथवा ये सभी। इसमें ऑप्शन डी सही है, ये सभी होना चाहिए इसमें। अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं हम लोग। भोजन योजना लाभप्रद है क्योंकि यह परिवारों के बजट में मदद करता है, यह परिवार नियोजन में मदद करता है, यह परिवारों को एक तस्वीर दे सकता है कि वे किस प्रकार के पोषण का उपयोग कर रहे हैं, अथवा उपरोक्त सभी। तो इसमें ये सभी ऑप्शन सही है, इसलिए ऑप्शन डी सही होगा। निम्नलिखित में से कौन सा मेनू नियोजन में एक महत्वपूर्ण कारक नहीं है? रसोई की उपलब्धता, परिवहन, लागत या संस्थान का प्रकार। संस्थान के प्रकार का कोई बहुत महत्वपूर्ण नहीं है, लेकिन लागत, रसोई उपलब्धता और परिवहन महत्वपूर्ण चीज़ें हैं। भोजन योजना में फर्स्ट स्टेप क्या होता है, पहला कदम क्या होता है? ऐसे व्यंजनों की तलाश करें जो कि अच्छे भोजन बनने का विकल्प हो सकते हों। सप्ताह के लिए खरीदारी का बजट निर्धारित करें, किराना खरीदारी की सूची बनाएं, सप्ताह के दिन और भोजन संबंधी विचार लिखें। तो सप्ताह के लिए खरीदारी का बजट निर्धारित करना ये सबसे पहला नियम होता है भोजन का। खाद्य पदार्थ कितने मूल खाद्य समूह में इसको बांटा गया है? ऑप्शन है चार, पाँच, छः या सात। तो ऑप्शन डी सही है, सात प्रकार से समूहों में इसको बांटा गया है खाद्य को। निम्नलिखित में से कौन सा शिशुओं के लिए मुख्य भोजन है? अनाज, दूध, हरी सब्जी या फल। तो इसमें ऑप्शन सी सही है, दूध। नंबर अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। दूध में लौ नमक की मात्रा कितनी होती है? अधिक, बहुत अधिक, नगण्य या कम।
तो ऑप्शन बी इसमें सही है। दूध में लौह नमक की मात्रा बिल्कुल भी नगण्य होती है। प्राणी जगत के खाद्य पदार्थ क्या हैं? मांस, मछली और अंडा, दालें, बीन्स और सोयाबीन, अंडा, ब्रेड और बिस्किट, मांस, बीफ और मछली। तो इसमें ऑप्शन ए सही है, मांस, मछली और अंडा। निम्नलिखित में से कौन सा खाद्य पदार्थ है जो तीसरे समूह के अंतर्गत आता है? तो इसमें मांस, मछली, केले, आलू, फूलों के बीज या शकरकंद। तो मांस और मछली जो है वो भोजन में तीसरे समूह के अंतर्गत आता है। तो अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। ये खाद्य पदार्थ प्रथम समूह के अंतर्गत आते हैं। तो गेहूं का आटा, मक्का, रोटी और ये सभी। तो ऑप्शन डी इसमें सही है। आपको फूड ग्रुप के बारे में थोड़ा सा बता दें कि जो पहला फूड ग्रुप होता है उसमें आपके अनाज आते हैं, जितने भी तरह के अनाज हैं। दूसरे फूड ग्रुप में आपके दालें आती हैं। तीसरे फूड ग्रुप में आपके दूध, मीट और जितने भी मीट के प्रोडक्ट होते हैं, मिल्क के प्रोडक्ट होते हैं वो आते हैं। चौथे फूड ग्रुप में आपके फ्रूट्स, वेजिटेबल ये सब आते हैं। और पांचवें फूड ग्रुप में आपके फैट और शुगर ये सब आते हैं। तो इस तरह से ये पांच समूह आपका ये बन रहा है। अब हम लोग अगले प्रश्न की तरफ चल रहे हैं। आ, शरीर की प्रत्येक कोशिका रक्त अस्थि कोशिका में क्या है? पानी, रासायनिक पदार्थ, प्रोटीन, एमिनो एसिड। तो इसमें ऑप्शन बी सही है, प्रोटीन। ये प्र, ये शरीर की प्रत्येक कोशिका रक्त अस्थि अस्थि कोशिका में होती है, प्रोटीन होती है। प्रोटीन में मुख्य तत्व क्या होता है? हाइड्रोजन, नाइट्रोजन, ऑक्सीजन या कार्बन। तो ऑप्शन बी इसमें सही है। प्रोटीन में हमारे नाइट्रोजन सबसे मुख्य रूप से होता है। क्वाशियोरकोर रोग किसकी कमी से होता है? इसमें ऑप्शन दिया हुआ है प्रोटीन, कैलोरी, ऊर्जा या फिर ये सभी ऑप्शन है। तो इसमें ऑप्शन ए सही है, प्रोटीन की कमी से ये रोग होता है। सौ ग्राम पालक में कितना प्रोटीन पाया जाता है? अगला प्रश्न आपका है, एक दशमलव दो ग्राम, जीरो ग्राम, एक ग्राम या दो दशमलव दो ग्राम। ऑप्शन है कि इसमें बी आपका सही है, सौ ग्राम पालक में एक ग्राम प्रोटीन पाया जाता है।
अच्छा।
प्रोटीन नाम किस वैज्ञानिक द्वारा प्रस्तावित किया गया था? मोडलर, गार्नर, मंडेल या स्किनर। तो आपको बता दें कि ये नाम मोल्डर के द्वारा किया गया था, तो इसमें ऑप्शन ए सही है। प्रोटीन में लगभग कितने प्रकार के आवश्यक एमिनो एसिड पाए जाते हैं? चार, आठ, छः या दस। तो इसमें ऑप्शन दस सही है, डी इसका ऑप्शन होगा सही। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। प्रोटीन का क्या कार्य है? शरीर निर्माण में, शल्य चिकित्सा में उपयोगी है, ये टूट फूट में मरम्मत करता है शरीर में, या फिर ये सभी काम है। तो ऑप्शन इसका डी सही है। ये हर तरह के कार्य शरीर में हमारे करता है, ये तीनों ही कार्य करता है। प्रोटीन की कमी का दुष्प्रभाव होता है शरीर में सूजन, शरीर में वजन के अनुपात में कमी, शरीर के में रक्त की मात्रा कम होना, ये सभी। तो ये सभी ऑप्शन इसमें सही है। ये सभी प्रोटीन की कमी से होने वाले रोग हैं। वनस्पति विज्ञान में प्रोटीन प्राप्त करने का सर्वोत्तम साधन कौन सा है? दालें, सोयाबीन, हरी सब्जियां या पनीर। तो इसमें सबसे अच्छा साधन प्रोटीन का सोयाबीन माना जाता है। ये सबसे ज़्यादा प्रोटीन वाला तत्व होता है, तो इसलिए सोयाबीन का ऑप्शन सी सही है। तो इस तरह से हमने आप लोगों को कुछ फूड एंड न्यूट्रिशन के क्वेश्चन आप लोगों को सॉल्व करवाए। अगले वीडियो में जब हम लोगों मिलेंगे तो हम लोग और भी इस क्वेश्चन के बारे में आप लोगों से बातचीत करेंगे और भी क्वेश्चन को देखेंगे। आज के लिए इस लेक्चर वीडियो में इतना ही। आशा है आपको इसमें दी गई जानकारी पसंद आई होगी। आपने इस वीडियो के लिए समय दिया, आपका बहुत बहुत धन्यवाद।